हेलो एवरीवन, आप सभी का फिर से स्वागत है। यह घटना चक्र ज्योग्राफी का डिस्कशन है और आज का टॉपिक है अम्लीय एवं क्षारीय मृदा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, मिट्टी का पीएच मान कम होना मिट्टी की अम्लीयता को तथा पीएच मान अधिक होना मिट्टी की क्षारीयता को प्रदर्शित करता है। मिट्टी का पीएच मान कम होना मिट्टी की अम्लीयता को तथा पीएच मान अधिक होना मिट्टी की क्षारीयता को प्रदर्शित करता है। इस बात को ध्यान रखिएगा। अधिक अम्लीय या अधिक क्षारीय मिट्टी सामान्य फसलों के लिए उपयुक्त नहीं होती है। सामान्य फसलें उगाने वाली मिट्टी का पीएच मान 6.0 से 7.0 के मध्य होना आवश्यक है। तेजाबी मृदाएं अवसादी प्रकृति की होती है। ये मिट्टियां लेटराइट, लोहमय लाल और अन्य लाल मृदा समूह की मृदाएं होती है। इनका विकास मुख्यतः भू आकृति, अम्लीय मूल सामग्री और नमी युक्त जलवायु के प्रभाव से होता है। ताप एवं नमी युक्त जलवायु और अत्यधिक वर्षा की स्थिति में मृदाओं की मूल सामग्री में तीव्र अपक्षय होता है और क्षारों की लीचिंग काफी बढ़ जाती है। उच्च तापमान के साथ, याद रखिएगा, उच्च तापमान के साथ भारी वर्षा और अत्यधिक लीचिंग से अम्लीय मृदाओं का निर्माण होता है। तेजाबी मिट्टी को कृषि योग्य बनाने के लिए सामान्यतः चूने यानी लाइम का प्रयोग किया जाता है। भारत में क्षारीय मृदा शुष्क एवं अर्ध शुष्क भागों एवं दलदली क्षेत्रों में पाई जाती है। इस मिट्टी की उत्पत्ति शुष्क एवं अर्ध शुष्क भागों में जल तल के ऊंचा होने एवं जल प्रवाह के दोषपूर्ण होने के कारण होती है। ऐसे स्थिति में कोशिका कर्षण की क्रिया के द्वारा सोडियम, कैल्शियम और मैग्नीशियम के लवण मृदा के ऊपरी सतह पर निक्षेपित हो जाते हैं। यह मिट्टी मुख्यतः दक्षिणी पंजाब, दक्षिणी हरियाणा और पश्चिमी राजस्थान आदि क्षेत्रों में पाई जाती है। तो याद रखिएगा, यह मिट्टी मुख्यतः दक्षिणी पंजाब, दक्षिणी हरियाणा, पश्चिमी राजस्थान आदि क्षेत्रों में पाई जाती है। मिट्टी की क्षारीयता को बदलने और खारेपन को हटाने के लिए जिप्सम यानी कैल्शियम सल्फेट का प्रयोग किया जाता है। साथ ही चूने की लीचिंग के लिए कम से कम एक फीट जल की भी आवश्यकता रहती है। मिट्टियों में जब सोडियम और मैग्नीशियम की अधिकता होती है तो लवणीय मृदा का निर्माण होता है। भारत में, याद रखिएगा, भारत में सर्वाधिक लवणीय प्रभावी मृदा जो क्षेत्र है गुजरात में है। भारत में सर्वाधिक लवणीय प्रभावी मृदा क्षेत्र गुजरात में है। लवणीय प्रभावी मृदा को लवणीय, क्षारीय एवं तटीय लवणीय में जो है विभाजित किया जाता है। भारत में सर्वाधिक क्षारीय मृदा क्षेत्र उत्तर प्रदेश में है। भारत में सर्वाधिक क्षारीय मृदा क्षेत्र उत्तर प्रदेश में है, जबकि सर्वाधिक लवणीय मृदा क्षेत्र गुजरात में है। मृदा का लवणीभवन मृदा में एकत्रित सिंचित जल के वाष्पीकृत होने से पीछे छूटे नमक और खनिजों से उत्पन्न होता है।
सिंचित भूमि पर लवणीभवन होने के कारण याद रखिएगा मृदाएं अपारगम्य बन जाती है। इस पर आधारित पहला प्रश्न पूछा गया है, निम्नलिखित कथन ऊसर मिट्टी के संबंध में है। निम्नलिखित कथन ऊसर मिट्टी के संबंध में है। तीन कथन है। पहला, चूने का प्रयोग कर इसे सुधारा जा सकता है। दूसरा, इस मिट्टी का पीएच मान सात से अधिक होता है। तीसरा, इस मिट्टी में धान की फसल उगाई जा सकती है। तो देखिए पहला छोड़कर यानी दूसरा तीसरा इसका सही जवाब है। दूसरा तीसरा जो कथन है सही कथन है। ऊसर मिट्टी का पीएच मान सात से अधिक होता है। इस मिट्टी में जीवांश, नत्रजन और जिंक की भारी कमी होती है। इसके उपचार के लिए पायराइट, जिप्सम और ढैंचा की हरी खाद का उपयोग किया जाता है। और इस प्रकार की भूमि पर ऊसर सहनशील धान की प्रजाति जैसे नरेंद्र शंकर ऊसर धान वन, ऊसर धान टू आदि उगाया जाता है। चूने का प्रयोग ऊसर मिट्टी के उपचार की जगह अम्लीय अम्लीय मिट्टी के उपचार में प्रयुक्त होता है, इसलिए सही विकल्प बी है। आगे बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या सेकंड है, सामान्य फसलें उगाने के लिए उर्वर भूमि का पीएच मान कितना होने की संभावना है? सामान्य फसलें उगाने के लिए उर्वर भूमि का पीएच मान कितना होने की संभावना है? याद रखिएगा सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है, छह से सात। मिट्टी का पीएच मान का कम होना मिट्टी की अम्लीयता को और मिट्टी का जो पीएच मान है अधिक होना ये मिट्टी की क्षारीयता को दर्शाता है। अधिक अम्लीय या अधिक क्षारीय मिट्टी सामान्य फसलों के लिए उपयुक्त नहीं होती है। सामान्य फसलें उगाने वाले मिट्टी का पीएच मान याद रखिएगा 6.0 से 7.0 के मध्य होना आवश्यक है। प्रश्न संख्या थर्ड है, तेजाबी मिट्टी को कृषि योग्य बनाने के लिए निम्नलिखित में से किसका उपयोग किया जा सकता है? तेजाबी मिट्टी को कृषि योग्य बनाने के लिए निम्नलिखित में से किसका उपयोग किया जा सकता है? तो याद रखिएगा लाइम का। तेजाबी मिट्टी को कृषि योग्य बनाने के लिए सामान्यतः चूने यानी लाइम का प्रयोग किया जाता है। उल्लेखनीय है कि मिट्टी के अधिक अम्लीय या अधिक क्षारीय होने पर वह सामान्य फसलों के कृषि के लिए उपयुक्त नहीं रहती है। प्रश्न संख्या फोर, मिट्टी में खरापन एवं क्षारीयता की समस्या का समाधान है। मिट्टी में खरापन एवं क्षारीयता की समस्या का समाधान है खेतों में जिप्सम का उपयोग। बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। मिट्टी की क्षारीयता को बदलने और उससे खारेपन को हटाने के लिए जिप्सम यानी कैल्शियम सल्फेट का प्रयोग किया जाता है। साथ ही चूने की लीचिंग के लिए कम से कम एक फीट जल की भी आवश्यकता रहती है। प्रश्न संख्या फाइव, किसका उपयोग मिट्टी की लवणता एवं क्षारीयता की समस्या का दीर्घकालीन हल है? किसका उपयोग मिट्टी की लवण लवणता एवं क्षारीयता की समस्या का दीर्घकालीन हल है? तो याद रखिएगा जिप्सम का, बी ऑप्शन।
प्रश्न संख्या सिक्स है, भारत में सर्वाधिक क्षारीय क्षेत्र पाया जाता है। भारत में सर्वाधिक क्षारीय क्षेत्र पाया जाता है, इसका सही जवाब क्या होगा आप बताइए। तो देखिए ऑप्शन ए है गुजरात राज्य में, ऑप्शन बी है हरियाणा राज्य में, और जो इसमें ऑप्शन डी दिया गया है, option D sorry option C जो है पंजाब राज्य में, और ऑप्शन डी जो दिया गया है उत्तर प्रदेश राज्य में। तो देखिए इसका सही जवाब होगा उत्तर प्रदेश राज्य में। इसके बारे में हम लोगों ने डिस्कस किया था तो आपको मालूम है। देखिए प्रश्न काल में विकल्प डी सही उत्तर था। भारत की बंजर भूमि एटलस 2019 के अनुसार वर्ष 2015-16 में क्षारीयता या लवणीयता से प्रभावित राज्यों का जो क्षेत्र है वर्ग किलोमीटर में दिया गया है, आप देख सकते हैं। गुजरात का सात सौ तिरसठ दशमलव पांच दो, हरियाणा का पैंसठ दशमलव छह दो वर्ग किलोमीटर, पंजाब का बीस दशमलव छह छह और उत्तर प्रदेश का सबसे ज्यादा है दो हजार एक सौ उनतीस दशमलव छह वन वर्ग किलोमीटर है। इस एटलस में मध्यम और अधिक क्षारीयता या लवणीयता प्रभावित क्षेत्रों का उल्लेख है। भारत के मरुस्थलीकरण और भूमि निम्नीकरण एटलस 2016 के अनुसार अगर बात करें तो 2011 से 2013 में लवणीयता से प्रभावित राज्यों में गुजरात कितना हेक्टेयर, तो आप देख सकते हैं। इसके बाद हरियाणा और उत्तर प्रदेश से संबंधित आंकड़े दिए गए हैं। इसके अनुसार लवणीयता से प्रभावित सर्वाधिक प्रभावित जो राज्य है वह है गुजरात। प्रश्न संख्या सेवन, भारत में लवणीय मृदा का सर्वाधिक क्षेत्रफल है। भारत में लवणीय मृदा का सर्वाधिक क्षेत्रफल है गुजरात में, याद रखिएगा। प्रश्न संख्या एट है, लवण प्रभावित मृदाओं का सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला राज्य है। लवण प्रभावित मृदाओं का सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला राज्य है गुजरात, सी ऑप्शन। प्रश्न संख्या नाइन है, मृदा का लवणीभवन मृदा में एकत्रित सिंचित जल के वाष्पीकृत होने से पीछे छूटे नमक और खनिजों से उत्पन्न होता है। सिंचित भूमि पर लवणीभवन का क्या प्रभाव पड़ता है? मृदा का लवणीभवन मृदा में एकत्रित सिंचित जल के वाष्पीकृत होने से पीछे छूटे नमक और खनिजों से उत्पन्न होता है। सिंचित भूमि पर लवणीभवन का क्या प्रभाव पड़ता है? इसका देखिए सही जवाब होगा बी ऑप्शन, यह कुछ मृदाओं को अपारगम्य बना देता है, याद रखिएगा। देखिए मृदा का लवणीभवन मृदा में एकत्रित सिंचित जल के वाष्पीकृत होने से पीछे छूटे नमक और खनिजों से उत्पन्न होता है। सिंचित भूमि पर लवणीभवन होने के कारण मृदाएं अपारगम्य बन जाती है, ध्यान रखिएगा।
प्रश्न संख्या 10 है, 10 में पूछा गया निम्नलिखित में से कौन सी मिट्टी चाय बगानों के लिए उपयुक्त है? निम्नलिखित में से कौन सी मिट्टी चाय बगानों के लिए उपयुक्त है? तो याद रखिएगा अम्लीय मिट्टी। चाय बगानों के लिए जो है गहरी, अम्लीय और अच्छे जल निकास वाली मिट्टी की आवश्यकता होती है। जल निकासी की पर्याप्त सुविधा के कारण ही इन बगानों को पर्वतीय ढलानों पर जो है लगाया जाता है। इसी के साथ आज का सेशन समाप्त करते हैं। नेक्स्ट सेशन में मृदा अपरदन एवं सुधार के बारे में डिस्कस करेंगे, तो आप अपना प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। आपके प्रतिक्रियाओं का हमें बेसब्री से इंतजार रहता है। और जिन लोगों ने Telegram channel, Telegram quiz group, Facebook page, Instagram को ज्वाइन नहीं किया है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक है, आप ज्वाइन कर सकते हैं। देखिए जो भी हम लोग यहाँ पे डिस्कस करते हैं क्विज में, इसके रिगार्डिंग में जो है वहां पे हम लोग प्रैक्टिस करते हैं, तो आप लोग जो है जो Telegram चैनल है और Telegram क्विज Group है, आप लोग जरूर ज्वाइन कीजिए, आपके लिए बहुत ही फायदेमंद है। ठीक है, और जिन लोगों को घटना चक्र का पीडीएफ चाहिए आप हमें कमेंट कर सकते हैं, या Telegram चैनल या Telegram क्विज Group या चैनल के कम्युनिटी बॉक्स में जाइए, वहां पे इसके रिगार्डिंग में इंफॉर्मेशन को शेयर किया गया है। तो thank you, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में।